सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है। इस बीच बड़ी खबर है पंजाब से है। रविवार को चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच बंद कमरे में मुलाकात हुई है। बैठक से नोकझोंक की भी खबर आ रही है। सिद्धू का रवैया देख चन्नी ने सीएम पद छोड़ने की बात तक कह दी है। ये अपने आप में बड़ी खबर है। चरणजीत चन्नी ने कहा कि मैं मुख्यमंत्री पद छोड़ना चाहता हूं, नवजोत सिंह सिद्धू सीएम बन जाएं और दो महीने में परफॉर्म करके दिखा दें। चुनौती दे रहे हैं चन्नी। देखिए, सीएम के साथ बैठक में सिद्धू ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को तेरह सूत्रीय एजेंडे का मुद्दा उठाया था। सिद्धू ने सीएम से पूछा कि वो उन वादों को क्यों पूरा नहीं कर रहे हैं। तो पंजाब की सियासत में लगातार गर्माहट बनी हुई है। देखिए, सिद्धू और चन्नी के बीच में बंद कमरे में बातचीत हुई है, आपस में दोनों के बीच नोकझोंक भी हुई है, जिसके बाद चन्नी ने कहा कि मैं इस पद से हटना चाहता हूं, आप सिद्धू को बिठाइए इस पद पर और सिद्धू संभालें फिर पंजाब को। चुनौती दे रहे हैं चन्नी नवजोत सिंह सिद्धू को। चन्नी ने कहा मैं मुख्यमंत्री पद छोड़ना चाहता हूं, नवजोत सीएम बन जाएं, दो महीने में परफॉर्म करके जरूर दिखाएं। चन्नी कह रहे हैं। सीएम के साथ बैठक में सिद्धू ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को भेजे तेरह सूत्रीय एजेंडे का मुद्दा मुद्दा भी उठाया। आपको याद होगा सोशल मीडिया पर भी वो तीन से चार पेजेस का पूरे का कई नोट आपने देखे थे जिसमें तेरह सूत्रीय मुद्दे थे जो नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा था कि इसको मैंने पिछले मुख्यमंत्री के सामने भी रखा था लेकिन इस पर कुछ काम नहीं हुआ। सोनिया गांधी को उन्होंने ये मुद्दे भेजे थे, तेरह सूत्रीय मुद्दे, कि अब इस पर काम करने की जरूरत है और साथ ही जो दो हज़ार बाईस में चुनाव होने हैं पंजाब में, उसके मैनिफेस्टो में इन मुद्दों को जरूर शामिल कीजिएगा। इस खबर से जुड़ा एक एक अपडेट हम पहुंचाएंगे आपके सामने। इस बीच मेरी सहयोगी मीनाक्षी कानवाल के साथ खास पेशकश।